हेलो फ्रेंट्स नमस्कार मेरा नाम है जस्थाज और आप देख रहे हैं जो सोल कंप्यूटर जाना है आज के इस वीडियो में आपको SBA की BC साइड है उसको लोग इन करना बता होगा आप सभी को इस परकार से प्रोब्लम आती है कि SBA प्रोब्लम यहां पर कलिक करते हैं तो इस तरीके से आज आता है तो इसका सॉलूशन क्या है मैं आपको बता देता है तो फ्रेंट्स यह जैसा कि आप देख सेट तो यह मेरा लाच को दिखा देता हूं कि यह उपन हो रही है तो क्रों के इन्दर इस परकार से उपन होगी तो यह विंडों हो गए काम नहीं करेंगी तो अमरी यह जाइड है वो भी इसके अंदर नहीं करेंगी तो यह एक्सलॉट का support है वो Windows 7 में यह SBA का बंद हो गया है तो अब आपको क्या करना है इसका क्या solution होगा तो मैं आपको यहाँ पर Google Chrome में भी दिखा देता हूँ explore में तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर अपन देखते हैं तो भी यही problem आती है हमारी side है वो login नहीं होती है तो अब आपको इसका क्या solution है अब आपको Windows 10 है उसको अपडेट करवा देना है अब मैं आपको दिखा देता हूं यह मैंने एक सिस्टम में एनिडेक्स पर ले रखा है और यह है Windows 10 है तो इसके अंदर मैं आपको SBA की side है को login करके दिखा देता हूं तो आप देख सकते हैं यह आप पर यह BC side है यह बिल्कुल open हो रही है explore के अंदर open हो रही है तो आप समझते होगे कि हमारा BC side है वो क्यों open नहीं हो रही है यह साइड की problem नहीं है यह हमारे Windows की problem हो गई है अब Windows 7 का SBA ने बिल्कुल support है वो बंद कर दिया है इसलिए यह हमारी SBA की side है वो Windows 10 के अंदर open हो रही है तो आप आपका Windows अगर 7 है तो आप उसको अपडेट करके Windows 10 करवा लीजिए उसके बाद में अपना BC software रिष्टोर करवा यह उसके बाद आप SBA की side को login कर सकते हैं और अपना वरक कर सकते हैं तो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो आप इस वीडियो को ल प्रेस कर दीजिए तो